आज मैं आपके साथ कुछ ऐसी बातों को शेयर करने जा रही हूँ जो कि परमेश्वर को आदर देने की बातें हैं, परमेश्वर को ऑनर देने की बातें हैं। और वचन में जैसे लिखा है कि हर एक बात में, यानी तुम्हारे उठने, बैठने, चलने, फिरने से परमेश्वर को आदर मिलना चाहिए, परमेश्वर को ऑनर मिलना चाहिए। सो, कई बार हमें लगता है कि ये तो बड़ी ब्रॉडर एक टर्म है कि हर बात में परमेश्वर को ऑनर मिलना चाहिए, पर इसको अगर हम थोड़ा-थोड़ा तोड़ कर देखें तो मुझे लगता है हमारे सबके समझने में आसानी हो जाएगी कि एक्चुअली परमेश्वर किन-किन एरियाज में चाहते हैं कि हम परमेश्वर को आदर दें, किन-किन एरियाज में चाहते हैं परमेश्वर कि हम उनके नाम को ऊँचा कर सकें। सो, जैसे कि बुक ऑफ रेवलेशन में आप प्रकाशित वाक्य में देखते हैं तो वहां पर चैप्टर नंबर 4 को जब आप पढ़ते हैं तो वहां पर 10वीं और 11वीं आयत में ये बात कही गई है कि, अ, जब परमेश्वर के सिंहासन के सामने देखा जाता है, एक पिक्चर दिखाई जा रही है और वो ऐसे पिक्चराइज की जा रही है कि 24 एल्डर्स जो हैं, जो प्राचीन हैं, वो परमेश्वर के सामने झुक झुक कर सजदा कर रहे हैं। और सिर्फ सजदा ही नहीं कर रहे, वो अपने ताज को, अपने क्राउन्स को परमेश्वर के सामने रख दे रहे हैं। तो यानी एक दिन ऐसा आएगा कि जो ये रियलिटी है वो सिर्फ स्वर्ग की रियलिटी नहीं होगी, वो हर एक इंसान की रियलिटी होगी। यानी कि हर एक घुटना टिकेगा, हर एक जुबान अंगीकार करेगी, और चाहे कोई अपने आप को बड़ा समझता है, चाहे अपने आप को छोटा समझता है, हर एक जिन्होंने अपने अपने सिरों पर ताज जो भी रखे हुए हैं वो उठाकर परमेश्वर के सामने रखेंगे, इस बात को बताने के लिए कि वो ही परमेश्वर है। So that is the ultimate reality. ये होने वाला है, यही होना है, यही तय किया गया है। सो, जब हम ऑनर की बात करते हैं, दैट मीन्स कि किसी को उस औहदे पर बिठाना, किसी को उस जगह पर बिठाना जो सिर्फ उसी के लायक जगह हो। बाइबल में बहुत सारे लोगों के लिए आदर करने की बात, उन्हें इज्जत देने की बात की गई है, पेरेंट्स के बारे में बात की गई है, अपने एल्डर्स को इज्जत देने की बात की गई है, अपनी अथॉरिटीज को इज्जत देने की बात की गई है। पर सबसे ज्यादा जो इज्जत देने की, ऑनर करने की बात की गई है वो परमेश्वर को की गई है। सो प्राइमरीली मैं आपके साथ 5 ऐसी चीजों को शेयर करने जा रही हूं कि हम कैसे परमेश्वर को आदर दे सकते हैं। सबसे पहली चीज, हम अपने टाइम के साथ परमेश्वर को ऑनर कर सकते हैं। जैसे आज हम बात कर रहे हैं कि हमें नहीं पता कि हमारा टाइम कितना है। वचन बताता है कि इंसान की जो आयु है वो एक सांस की तरह है। जब आप भजन संहिता 144 के 4 को पढ़ते हैं तो ऐसा लिखा है कि इंसान की जो, अ, की जो उम्र है वो तो सांस के जैसी है, यानी कि it is just like a breath, और उसकी, उसके दिन क्या है, ढलती हुई छाया के जैसे हैं। तो यानी, और वचन में एक जगह ऐसा भी लिखा है कि बुलबुले के समान है, एक जगह ऐसा भी लिखा है कि 70 वर्ष है, खींच के आप 80 भी कर लेंगे। यानी कि एक टाइम पीरियड है जिसमें इंसान इस धरती पर रहता है। दैट मीन्स जितना भी टाइम हमें मिला है, हम उस टाइम के साथ परमेश्वर को ऑनर करें।
It is very important. कई बार बंदा सोचता है ना कि हाँ जी अभी जवानी जवानी में तो अपने हिसाब से जी ले लाइफ, जब थोड़े से बुजुर्ग होंगे तो फिर परमेश्वर की महिमा करेंगे, अभी तो अपने कामों पर तवज्जो दें, जब रिटायर हो जाएँगे ना उसके बाद खुदा की सेवा करेंगे। That is not the attitude. Who knows कि वो टाइम पीरियड मिले कि ना मिले। वचन तभी बताता है कि हर अवसर को, हर एक अपॉर्चुनिटी को वैल्यूएबल समझो, यानी जो अपॉर्चुनिटी आपको मिली है उसे वैल्यूएबल समझो। तो एक तो हम ये है कि अपने टाइम के साथ, अब कई लोग सोचते हैं कि हाँ जी टाइम के कैसे निकालेंगे परमेश्वर के लिए। आप दिन में भी निकाल सकते हैं, आप हफ्ते में भी निकाल सकते हैं, पर कई लोगों के पास पूरे हफ्ते में टाइम नहीं होता है, तो वो क्या करते हैं, एक रेस्ट का दिन जो खुदा ने ठहराया है, शबात का दिन ठहराया है, उसमें परमेश्वर की महिमा कर सकते हैं। और जब आप यशायाह नबी की किताब उसके 58 चैप्टर को पढ़ते हैं तो उसकी 13 और 14 वचन में ये बात कही गई है। परमेश्वर कहते हैं कि अगर तुम उस विश्राम के दिन को ऑनर करते हो, उस शबात के दिन को ऑनर करते हो और अपनी मर्जी नहीं करते और अपने हिसाब से नहीं चलते और अपनी बातों के मुताबिक अपनी लाइफ नहीं जीते, तो परमेश्वर कहते हैं कि मैं तुम्हें ब्लेस करूँगा और ऐसा ब्लेस करूँगा कि मैं तुम्हें अपने देश की ऊंची ऊंची जगहों पर जो है वो चलाऊँगा। That means there is something that God wants to do from and through our lives, and that is कि अगर हम अपने समय को परमेश्वर को आदर देने के लिए इस्तेमाल करते हैं। सो ये एक ऐसी चीज होती है जो मुझे लगता है मोस्ट ऑफ द टाइम्स इंसान जो है वो गवा बैठता है, इस चीज को समझ नहीं पाता। आप आज अपने मोबाइल को लेके बैठे, शॉर्ट्स या रील्स ऑन करें और पता नहीं कितना कितना वक्त निकल जाता है, ध्यान भी नहीं रहता है, हमें लगता ही नहीं कि हमने इतना समय बर्बाद कर दिया। पर अगर हम अपने समय को देखें, जानें कि हम उसमें से कितना टाइम परमेश्वर को दे रहे हैं, कितना समय हम परमेश्वर के साथ बिता रहे हैं, तो मुझे लगता है कि उसके साथ हम प्रभु को आदर दे सकते हैं। तो ये है पहली चीज। जो दूसरी जो मैं बात शेयर करना चाहूंगी वो ये है कि हम अपने टैलेंट्स के साथ परमेश्वर को आदर देते हैं। देखिए, जब आप मत्ती रचित सुसमाचार उसके चैप्टर नंबर 25 को पढ़ते हैं, 25 को पढ़ते हैं, उसकी 14 से 30 आयत तक यहाँ पर तोड़ों का दृष्टांत दिया गया है। मुझे इसके बारे में ज़्यादा डिटेल्स बताने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मुझे लगता है कि ये एक ऐसा दृष्टांत है जो हमने बहुत बार सुना होता है, बहुत बार पढ़ा भी होता है। पर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ इस स्पेसिफिक, अ, जो पैराबल है उसके साथ। देखिए, सबसे पहली चीज़ ये है कि किसी को एक मिला, किसी को दो मिले, किसी को पांच मिले, यानी हर एक को कुछ ना कुछ दिया गया। कई बार जब आप लोगों से बात करते तो लोग कहते हैं, ओ पास्टर जी मैं तो अनपढ़ हूँ, मुझे तो कुछ पढ़ना लिखना नहीं आता, मैं परमेश्वर के लिए क्या कर सकता हूँ। कई बार आप लोगों से बात करें तो वो कहते हैं जी ओहो मेरा, मेरे पास तो इतने कोई वो, you know रिसोर्सेज नहीं है कि मैं परमेश्वर के लिए कुछ कर सकूं। कई बार किसी से पूछे तो वो कहते हैं नहीं जी मैं कहाँ, मेरे में तो ऐसी कोई लियाकत नहीं है। कई बार हम लोगों को सिर्फ इस बात की कंप्लेन करते हुए सुनते हैं कि मेरे पास ये नहीं है। देखिए, जो नहीं है वो मत देखें, एक तोड़े वाले को भी तो एक दिया गया ना।
यानी हर एक को परमेश्वर ने कुछ ना कुछ दिया है। इस समय मैं चाहती हूँ कि आप अपने हाथों की ओर देखें, सब लोग अपने हाथों की ओर देखें। प्लीज इस समय अपने हाथों की ओर देखें। अपने हाथों को देखकर यह बात कहें कि मेरे हाथ खाली नहीं है, मेरे परमेश्वर ने इन हाथों में तोड़े दिए हैं, टैलेंट्स दिए हैं। कोई भी जन ये नहीं कह सकता कि मेरे पास कोई भी एक चीज नहीं है, चाहे एक तोड़ा होगा पर होगा हर एक के पास, क्योंकि परमेश्वर ने हर एक को कुछ ना कुछ दिया है। और दूसरी चीज जो हम देखते हैं वो ये है कि हर एक को उसकी कैपेबिलिटी के अनुसार दिया जाता है। अगर आप एक चीज संभालने के योग्य हैं तो एक चीज आपको मिलेगी, अगर दो, तीन, चार, डिपेंडिंग ऑन कि आपकी क्षमता क्या है, आप कितने तैयार हैं, उसके हिसाब से आपको तोड़े दिए जाते हैं। तीसरी चीज जो ख्याल रखने वाली ये है कि उन तोड़ों के ऊपर काम करना हमारा काम है। ये आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि जी परमेश्वर ने दे दिया, हाँ मेरी अच्छी आवाज तो है पर मैं करूँगा कुछ नहीं उस आवाज के साथ। हाँ प्रभु ने मुझे बोल्डनेस दी पर मैं उस बोल्डनेस का करूँगा कुछ नहीं। हाँ परमेश्वर ने मुझे जो खाना अच्छा बनाने का तोड़ा दिया पर करना मैंने कुछ नहीं, मैंने तो सिर्फ अपने घर वालों के लिए अच्छा अच्छा खाना बनाना है। जी नहीं, that should not be your attitude. आपको अपने तोड़े को इस्तेमाल करना है काहे के लिए? जो तोड़ा आपको दिया गया है प्रभु की महिमा के लिए इस्तेमाल करें, प्रभु के राज्य के विकास के लिए इस्तेमाल करें। आवाज अच्छी है तो सारे वर्शिप लीडर नहीं बन जाएँगे, क्या पता उस आवाज को परमेश्वर सेक्युलर वर्ल्ड में आपके लिए एक बड़ी गवाही का कारण बनाना चाहते हैं। आप अच्छे बोल्डली काम कर लेते, क्या पता परमेश्वर आपको सोशल एक्टिविस्ट बनाना चाहते, सारे पादरी नहीं बन जाते। कई बार आपको परमेश्वर अलग-अलग तोड़ों से नवाजेंगे। आप कलीसिया में जाएँ, जो काम कलीसिया में हो सकता है वहाँ करें, जो काम कलीसिया से बाहर एक गवाही बनकर हो सकता है वो करें ना। यानी हर एक के लिए कुछ ना कुछ है, पर आपको उस तोड़े के ऊपर काम करना पड़ेगा। चौथी चीज जो इन तोड़ों से ही हम सीख सकते हैं कि कैसे हम ऑनर कर सकते हैं परमेश्वर को अपने तोड़ों से। देखिए लिखा है कि हर एक को अपना लेखा देना पड़ेगा। Everyone will have to give an account. So आप ये नहीं कह के कह सकते कि हाँ जी प्रभु आपने तो मुझे बड़ा अच्छा तोड़ा दिया था, मेरी सेहत बड़ी अच्छी थी, पर मैंने कलीसिया में कभी भी जो है वो साफ सफाई नहीं की, मैंने कलीसिया में कभी बर्तन नहीं उठाए, मैंने कलीसिया में कभी दरियाँ नहीं बिछाई, मैंने कलीसिया में कभी कुर्सियाँ नहीं रखी, क्योंकि वो मेरे स्टेटस से नीचे का काम था। आप नहीं कह सकते। देखिए परमेश्वर के सामने कौन सा स्टेटस और कौन सी जो है मैं कहती हूँ नाक ऊँची रखने की बात। परमेश्वर ने जो कुछ भी आपको दिया है चाहे आपकी अच्छी सेहत ही क्यों नहीं है, पर उसे भी परमेश्वर के आदर के लिए इस्तेमाल करें। और पांचवी चीज जो इसी दृष्टांत से हम सीखते हैं वो ये है कि सब कुछ परमेश्वर का है। कई बार लोग सोच लेते हैं ये पैसा मेरा है, ये सेहत मेरी है, ये परिवार मेरा है, ये कलीसिया मेरी है। जी नहीं, अल्टीमेटली सब कुछ परमेश्वर का है और अल्टीमेटली सब कुछ प्रभु को ही वापस सौंपना है। सो इसलिए अगर आप आज आदर नहीं कर पा रहे हैं ना अपने टैलेंट्स के साथ परमेश्वर का, तो याद रखें आपको लेखा देना पड़ेगा। याद रखें आपसे जो है वो लिया जाएगा। तो अगर एक का एक ही आपने रखा है ना, तो परमेश्वर ने कहा था निकम्मे दास, तो प्लीज निकम्मे दास वर्ड ना सुनिएगा परमेश्वर से, लेकिन ये सुनिएगा वाह विश्वास योग्य दास तो थोड़े में विश्वास योग्य रहा, ये ले और बथेरे का अधिकारी बनाया जाएगा। सो इसलिए मेरे अजीजों, मैं यही कह के एनकरेज करना चाहूंगी कि अपने टैलेंट्स के साथ परमेश्वर को आदर दें, ऑनर करें। तीसरी चीज जिससे हम ऑनर कर सकते हैं वो अपने शरीर के साथ है, या मैं इसको ऐसा कह दूंगी कि अपने मंदिर के साथ आप परमेश्वर को आदर दे सकते हैं। देखिए, जब आप वचन को पढ़ते हैं पहला कुरिन्थियों, और उसमें ये बात बड़ी क्लियरली लिखी गई है कि परमेश्वर के वचन में लिखा है सिक्स चैप्टर में कि क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा शरीर जो है वो परमेश्वर का मंदिर है और परमेश्वर का पवित्र आत्मा तुम में वास करता है। सो ये बात दो चैप्टर्स में अलग-अलग तरीके से लिखी गई है। और फिर ये सिक्स चैप्टर में जब हम पढ़ रहे हैं, 19-20 में जब है, तो ये लिखा हुआ है क्योंकि तुम दाम देकर मोल लिए गए हो, इसलिए अपनी देह के द्वारा परमेश्वर की महिमा करो। सो कई बार आप ये समझ सकते हैं वो शरीर ही तो है ना, मिट्टी है, मिट्टी में ही तो मिल जाना है। ऑफ कोर्स मिट्टी है, मिट्टी में मिल जाएगा, पर जब तक आपके पास है तब तक वो परमेश्वर की धरोहर है जिसमें परमेश्वर वास करते हैं। सो अगर आप अपनी डाइट का, अगर आप अपनी एक्सरसाइज का, अगर आप अपने वेलबींग का, अगर आप अपने रख रखाव का ख्याल नहीं रखते हैं अपने शरीर का, तो आप क्या कर रहे हैं? आप परमेश्वर का आदर नहीं कर रहे हैं। और हर एक चीज जो अपने शरीर में आप करेंगे, करते हैं, वो क्या कर रहे हैं? आप दिखा रहे हैं परमेश्वर को कि प्रभु मैं कितनी इज्जत आपको अटैच करता हूं। क्या मैं अपने शरीर का ख्याल रखता हूं? अब मैं ये भी नहीं कह रही कि आप ओवर ऑब्सेस्ड ही हो जाए कि हाँ जी पास्टर नीतू ने कह दिया था कि शरीर का ख्याल रखो, अब तो मैं सारा टाइम ही ब्यूटी पार्लर में, सैलून्स में जा जा के टाइम स्पेंड करूंगा। जी नहीं, मैं ये नहीं कह रही हूँ। मैं ये कह रही हूँ कि जो ऑप्टिमली आपको अपने शरीर का ख्याल रखने की ज़रूरत है, अपने सोचों की, अपने विचारों की, अपनी बातों की, अपनी कंप्लीट वेलनेस का जो ख्याल रखने की ज़रूरत है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और कोई भी काम जो आप शरीर में करते हैं, इससे पहले जब 18 वचन में आप पढ़ते हैं तो वहां पर व्यभिचार की बात की गई है, तो एडल्ट्री की बात की गई है। यानी कोई भी ऐसा काम जो आप शरीर में होकर करते हैं, आप उस टेम्पल को क्या करते हैं, आप उस मंदिर को क्या करते हैं, टेम्पर करने की कोशिश करते हैं।
और प्रभु इस चीज को लेकर बड़े पर्टिकुलर है। प्रभु कहते हैं जो मेरे मंदिर को खराब करेगा फिर परमेश्वर उसके लिए दंड रखते हैं। सो इसलिए be very watchful, be very careful कि आप इस मंदिर का क्या करते हैं। देखिए, ये वो मंदिर है जो चलता फिरता परमेश्वर का भवन है। ये वो मंदिर है जिसमें परमेश्वर की उपस्थिति रहती है। ये वो मंदिर है जिसके साथ आप जिस जगह पर चले जाते हैं वहीं पर परमेश्वर की प्रेजेंस को मैनिफेस्ट करने का मौका देते हैं। क्यों? क्योंकि आपके अंदर से होकर परमेश्वर काम करते हैं। तो जिस जगह में परमेश्वर रहते हैं उसको कैसा होना चाहिए? साफ सुथरा होना चाहिए, वचन से भरा हुआ होना चाहिए, अच्छी चीजों से भरा हुआ होना चाहिए, वचन की गहराई में बढ़ता हुआ होना चाहिए। तो सिर्फ माइंड के हिसाब से नहीं कि सिर्फ जी मैं माइंड को ही साफ रखूँगा, शरीर को भी साफ रखें। आमीन। सो आप इस तरीके से अपने टेंपल को, मैं ये नहीं कहूँगी अपने शरीर के साथ ऑनर कर सकते हैं, मैं कहूँगी अपने टेंपल के साथ परमेश्वर को ऑनर कर सकते हैं। एक और चीज है जिसके साथ आप परमेश्वर को आदर दे सकते हैं, और वो है अपने पैसे के साथ, अपने ट्रेजर्स के साथ, अपने धन के साथ। ये एक ऐसा मुद्दा है कि जो मुझे लगता है ज्यादातर लोग बड़े टची हो जाते हैं इस चीज को लेकर, कहते हैं इस बात को ना आप छेड़ो। देखिए, वचन बताता है, जब आप मत्ती रचित सुसमाचार उसके छह के इक्कीस को पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है जहाँ तेरा धन है वहाँ तेरा मन लगा रहेगा। आप चाहे कलीसिया में भी बैठे हो, आपने नई गाड़ी भी अगर ली हो, तो आपका ध्यान बार बार जाएगा, हाय गाड़ी को कोई हाथ ना लगा दे, गाड़ी पर कोई निशान ना डाल दे, हाय कोई गाड़ी के साथ अपनी गाड़ी ना पार्क कर दे और कहीं उस पर स्क्रैच ना लग जाए। तो क्या है बेसिकली, क्योंकि आपका पैसा वहाँ लगा हुआ है तो आपका ध्यान बार बार वहीं जाएगा। या अगर आपने बहुत पैसे घर पे रखे होंगे तो आप बाहर भी कहीं घूमने जाओगे, आपके मन में रहेगा ओ यार घर पे पैसे पड़े हुए हैं, घर पे पैसे पड़े हुए हैं। क्यों? क्योंकि घूम के सारी चीजें वहीं आकर केंद्रित हो जाएँगी, सेंटर्ड हो जाएँगी जहाँ आपका धन है। तो परमेश्वर का वचन क्या कहता है? जहाँ तेरा धन है वहाँ तेरा मन भी लगा रहेगा। सो करना क्या है, बजाय इसके कि स्टॉक मार्केट को सारा टाइम देखते रहें, यार मेरा पैसा लगा स्टॉक मार्केट में, परमेश्वर के राज्य में इन्वेस्ट करें, परमेश्वर के राज्य में उस हाथ को खोले जिसको भरने की क्षमता परमेश्वर ने आपको दी है। लोग टाइथ्स और ऑफरिंग्स देकर ऐसा सोचते हैं कि हमने बड़ा एहसान कर दिया खुदा पर। मतलब टाइथ भी कभी किसी को बोल दो ना जी, मलाकी नबी की किताब में लिखा है कि तीसरे चैप्टर की दसवीं आयत से आप पढ़े तो लिखा है कि सारे दशवांश और सारी भेंटें परमेश्वर कहते हैं मेरे भवन में ले आओ ताकि भोजन वस्तुओं की कमी ना रहे। और फिर प्रभु कहते हैं कि ऐसा करके मुझे परखो कि मैं स्वर्ग के झरोखे तुम्हारे लिए खोलता हूँ कि नहीं। तो लोग सोचते हैं दसवां हिस्सा दे दिया ना, बड़ा एहसान कर दिया खुदा पे। जी नहीं, सब कुछ तो खुदावंद का दिया हुआ है। जो नब्बे परसेंट आप रख रहे हैं, मान लीजिए अगर वो भी आपके पास ना होता तो क्या कर लेते आप?
वैसे तो गाना बड़ा हम लोग बचपन में गाया करते थे जब हम प्रभु को नहीं जानते थे, तन मन धन सब कुछ है तेरा, तेरा तुझको सौंप के क्या लागे मेरा। कहने के लिए ये बातें बड़ी अच्छी लगती, पर जब देने पड़ते हैं ना तो ऐसे सुई सुई होता है मन। पर आप आदर देते हैं जब आप परमेश्वर के लिए हाथ खोल देते हैं। आज आपके बच्चे आपके लिए कुछ करें तो आप बच्चों को कहेंगे हाँ जी चले मैं तुम्हें गिफ्ट दिलाता हूँ, चले मैं तुम्हारे लिए कुछ लेकर आता हूँ, चलो ये मेरी तरफ से गिफ्ट रख लो तुम, सौ रुपए, हजार रुपए, दो हजार रुपए। क्या करते हैं हम? हम खुशी के मारे देते हैं और खुदा के लिए नहीं हम दे सकते। हम खुशी के मारे करें। इट इज नॉट कि परमेश्वर को आपके सौ, दो सौ, हजार, दस हजार की जरूरत है। आप सिर्फ ये दिखाते हैं कि खुदावंद आपके सामने मेरे दस हजार, एक लाख, दस लाख भी कुछ मायने नहीं रखते, आपने दिया, मैंने आप ही की महिमा के लिए इस पैसे को लगा दिया है। So we should know how to honor God with our treasure, with our money, with whatever has been given to us. कई लोग कहते हैं पास्टर जी बाकी सब कुछ ठीक है, पैसे के साथ ना बात करना, पैसे को नहीं छेड़ना। अरे पैसा ही निकालना सबसे मुश्किल काम होता है, अगर वही उसके साथ ही प्रभु को ऑनर करना आपको आ गया ना, आई एम टेलिंग यू, आपको किसी भली वस्तु की घटी नहीं रहेगी, क्योंकि परमेश्वर किसी का कर्जदार नहीं है। आमीन। और पांचवी और अंतिम चीज जिसके साथ आप परमेश्वर को आदर दे सकते हैं वो है आपका मन। देखिए वचन बताता है कि मन सब चीजों से ज्यादा अधिक चंचल है। मतलब ये है कि कभी इधर जाता है कभी उधर जाता है, किसी को देख लेता है तो वहां भाग लेता है, किसी की कोई अच्छी बात लग जाए तो उस तरफ भाग लेता है। तो यानी ये जो मन है ना, इसको सब बातों में सबसे ज्यादा चतुर और चंचल कहा गया है। तो परमेश्वर का वचन जब आप पढ़ते हैं तो यहां पर लिखा है यशायाह नबी की किताब उसके ट्वेंटी नाइन्थ चैप्टर की थर्टींथ आयत में परमेश्वर कहते हैं कि ये लोग अपने मुंह से तो मेरा आदर करते हैं पर इनके मन अभी भी मेरे से दूर है। तो परमेश्वर वैसे से महिमा को, वैसे से इज्जत को नहीं चाहते कि मुंह से तो कह रहे ओ प्रभु बहुत महिमा, परमेश्वर बहुत महिमा, और अंदर खाते पता है कुछ नहीं करना। परमेश्वर ऐसे आदर को नहीं चाहते। वचन बताता है जब आप प्रोवर्ब्स तीन के पांच को पढ़ते हैं, नीति वचन तीन के पांच को पढ़ते हैं, प्रभु कहते हैं कि अपनी समझ का सहारा ना ले, पर पूरे मन से यहोवा परमेश्वर पर ही जो है विश्वास कर। तो that is how we honour the Lord, कि प्रभु मेरे काम नहीं, मेरे तरीके नहीं, मेरी सोच नहीं, मेरे प्लान्स नहीं, पर मैं अपने मन को आपके सामने सरेंडर करता हूं कि जैसा आप चलाना चाहें, जो आप करना चाहें, जैसे आपके तरीके हैं, जैसा आपका प्लान है, मैं उसमें अपने आप को सबमिट करता हूं।
देखिए, और सबसे बड़ा टेस्ट तब होता है जब हम अपनी किसी किसी बहुमूल्य चीज को गवा बैठते हैं, जब किसी बड़ी वैल्यूएबल चीज को सिर्फ इसलिए गवा बैठते हैं क्योंकि वो परमेश्वर के प्लान के अकॉर्डिंगली नहीं होती। तो हमें लगता है कि परमेश्वर ने ये चीज हमसे ले ली, पर हम नहीं ये बात समझ सकते कि वो परमेश्वर के प्लान में थी। और जब हम अपने आप को अलाइन कर देते हैं, अपने मन को इतना परमेश्वर के सामने सरेंडर कर देते हैं कि हम कहते हैं कि परमेश्वर मेरी नहीं आपकी इच्छा पूरी हो, परमेश्वर आपने जो किया आपका नाम मुबारक माना जाए, परमेश्वर आपकी रजा में ही मेरी रजा है। That is how you honour the Lord. That is when you say Lord मुझे आपसे कोई कंप्लेन नहीं है, आपके हिसाब से आपने किया, क्योंकि आपके प्रभु वचन में लिखा है कि आपकी सोच आपके तरीके मेरी सोच और मेरे तरीकों से बहुत बढ़कर है। और प्रभु का वचन बताता है कि प्रभु की सोच और हमारी सोच में इतना अंतर है जैसे कि स्वर्ग और जमीन पर। सो इसलिए जब आप अपने मन से परमेश्वर का आदर करते हैं, आप परमेश्वर को भाते हैं। और जो इंसान परमेश्वर को भाता है उसके लिए आप सोच भी नहीं सकते कि परमेश्वर कैसे दरवाजों को खोलते हैं। और एक जो बात प्रभु का वचन बार-बार नीति वचन में कहता है वो ये लिखा है कि हे मेरे पुत्र, हे मेरे बेटे, अपना मन मेरी बातों की ओर लगा। तो ये जो बस मन लगाना है ना, इसको परमेश्वर के सामने टेम करके लाना है। That is more important. और अगर आपको समझ नहीं आती कि आप कैसे दुआ करें, क्या बोले परमेश्वर को, तो एक बात बोले, जैसे भजन संहिता 51 के 10 में लिखा है कि हे परमेश्वर मेरे अंदर एक शुद्ध मन उत्पन्न करें, यानी प्रभु create in me a pure heart. और आगे लिखा है और मेरे भीतर स्थिर आत्मा नए सिरे से उत्पन्न करें, यानी एक, एक स्टेडफास्ट स्पिरिट जो है ना खुदा, एक रूह जो डगमगाए नहीं, उसको आप मेरे जीवन में जो है वो रिन्यू करके दें। That should be our prayer. हर दिन की हमारी ये प्रार्थना होनी चाहिए कि प्रभु आप मेरे अंदर उस शुद्ध मन को जो है, होली मन को उत्पन्न करें, ताकि प्रभु मैं आपसे वाद विवाद ना करूँ, पर मैं आपके साथ अलाइन होकर चलूं, मैं आपके साथ अलाइनमेंट में चलूं। देखिए, जब गाड़ी को आप चलाते हैं, बहुत समय चलाते हैं, बहुत सारे खड्डों में से आप निकालते हैं, बहुत सारी बुरी सड़कों में से भी होकर जाते हैं। कई बार हम ध्यान नहीं देते और हम उन बुरी सड़कों पर भी स्पीड से लेकर चले जाते हैं, तो क्या हो जाता है, गाड़ी की अलाइनमेंट खराब हो जाती है, टायर्स जो हैं उनकी अलाइनमेंट खराब हो जाती है। पर फिर फ्रॉम टाइम टू टाइम आप अलाइनमेंट के लिए लेकर जाते हैं सर्विस स्टेशन में, आप उनको बोलते हैं जी मेरी गाड़ी की अलाइनमेंट ठीक कर दो, तो वो क्या करते हैं, वो टायरों को, वो गाड़ी को अलाइन कर देते हैं ताकि बिल्कुल सही तरीके से, अगर आपने स्टीयरिंग व्हील सीधा पकड़ा तो वो सीधा चले, अगर आपने थोड़ी देर के लिए छोड़ भी दिया तो इधर उधर ना गाड़ी आपकी घूमती जाए। अलाइनमेंट जरूरी है। तो अगर गाड़ी को अलाइनमेंट जरूरी है तो जीवन को अलाइनमेंट कितनी जरूरी है।
सो अलाइनमेंट सिर्फ तभी हो सकती है जब आपका मन परमेश्वर के साथ, परमेश्वर के वचन के साथ अलाइंड होगा और आप पाक रूह को, पवित्र आत्मा को मौका देंगे कि वो आपको संचालित कर सके, आपको चला सके। सो आज मैं इस वचन के साथ आप सबों को एनकरेज करना चाहती हूं कि परमेश्वर को वो औहदा दे जिसके वो लायक है। परमेश्वर को उस जगह पर बिठाएं जहां के लिए प्रभु ने आपको चुना है। और आपके हर एक काम से इन सब एरियाज में भी परमेश्वर की महिमा होनी चाहिए, परमेश्वर की इज्जत होनी चाहिए। और मेरी प्रार्थना है कि जैसे वचन में लिखा हुआ है कि प्रभु का वचन एक्सोडस के चैप्टर 20 में ये बात कहता है कि तुम्हारे सामने कोई और खुदा नहीं होना चाहिए। तो आपके सामने कोई और खुदा ना हो, ना आपका काम आपका खुदा बने, ना आपका परिवार आपका खुदा बने, ना आपका पैसा आपका खुदा बने, ना ही कोई और चीज आपका खुदा बने। सिर्फ जो है परमेश्वर वही आपके परमेश्वर बने। ये मेरी आपके लिए प्रार्थना है। और जैसे वचन में लिखा है कि कोई भी इंसान दो मास्टर्स को, दो, अ, स्वामियों को, अ, केटर नहीं कर सकता, सर्व नहीं कर सकता। जैसे मत्ती रचित सुसमाचार छह के चौबीस में ये बात कही है। तो मेरी आज आपके लिए ये प्रार्थना है कि आप उन परमेश्वर को जो सर्वशक्तिमान, जिन्होंने सब कुछ बनाया, जो सोवरन गॉड है, जो हमारे अब्बा पिता हैं, जो खुदावंद यीशु में जिनके लिए हमारे मुंह से ये बात निकलती है कि प्रभु आप हमारे पिता हैं, वही आपके परमेश्वर हों, वही आपको संचालित करने वाले प्रभु हों और अपने पाक रूह के द्वारा स्वर्ग की बातों को आप तक जाहिर करने वाले परमेश्वर हों। आमीन। सो आइए इस समय हम अपनी आंखों को बंद करते हैं और परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं और, अ, मैं चाहती हूँ कि हम सब इस प्रार्थना में शामिल हो जाएं। हालेलुया। धन्यवाद हो मेरे जिंदा जलाली परमेश्वर, महिमा से भरे हुए हमारे खुदावंदा, महिमा के साथ काम करने वाले परमेश्वर, महिमा से महिमा की ओर ले जाने वाले खुदावंद, हम सारी महिमा आप ही के नाम को देते हैं और इस बात के लिए धन्यवाद देते हैं कि प्रभु समय समय पर आप अपने वचन के द्वारा हमें अलाइन करते हैं, हमारे मन को अलाइन करते हैं। और पिता, चाहे हम जैसे भी दुख भरे हालातों से होकर क्यों ना गुजरें, प्रभु पर हम आपको आदर, आपको जलाल देने के योग्य ठहरे। मेरे खुदा, ऐसी आप हमारे जीवन को, ऐसी आप हमारी जीवन शैली को बना दें। प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ आज जितने भी भाइयों और बहनों ने इस वचन को सुना है, जितनों भी प्रभु इन इस वचन को रिसीव किया है, जितनों ने भी, होने दे मेरे खुदा कि ये वचन उनके जीवनों का एक अहम हिस्सा बन जाए। वो हर एक बात में आप ही को धन्यवाद और आप ही को महिमा देने के योग्य हो जाए। प्रभु अपने कामों से, अपने रिसोर्सेज से, अपने समय से, अपनी बॉडी से, अपने मन से मेरे खुदा, अपने परिवार से, हर बात से, अपने टैलेंट से मेरे खुदा, वो सिर्फ और सिर्फ आप ही की महिमा करने के योग्य हो जाए। प्रभु जी, अगर आज हम में से कोई भी जन ऐसा है जो अपनी विल को आपके साथ अलाइन नहीं कर पा रहा और अपने दुखों की ओर बार-बार मुड़कर देख रहा है, तो मेरी प्रार्थना है कि आपकी शांति मेरे खुदा उनके जीवन का एक अहम हिस्सा बन जाए और प्रभु जहां-जहां वो गिरते हैं आप अपना हाथ बढ़ाकर उन्हें उठाकर उन्हें सामर्थ और अपने बल के साथ भर दें, ताकि प्रभु जी वो आपकी ओर ताकते हुए बढ़ते जाएँ और फिर से गिरना और फिर से डगमगाना छोड़ दें। धन्यवाद देते हैं पिता सब बहन और भाइयों के लिए जो आज ऑनलाइन हमारे साथ हैं, और प्रभु होने दे कि उनके परिवारों में, उनके घरों में आपकी शांति, आपका शालोम आकर ठहर जाए और प्रभु उनके हर एक काम से आपका नाम महिमा पा सके। धन्यवाद के साथ इस प्रार्थना को बड़े ही विश्वास के साथ प्रभु यीशु मसीह नासरी के जिंदा नाम में होकर मांग लेते हैं और प्रभु के सब लोग कहते हैं आमीन, आमीन।
आमीन, आमीन, आमीन।